Hello friends, Divine Life Association team के banking awareness quiz segment में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आइए हम शुरू करते हैं अपना ये सेगमेंट, और वो भी हंसते मुस्कुराते और खिलखिलाते हुए, ठीक है? तभी तो पढ़ाई का होता है अपना मजा, है ना? चलिए पहला क्वेश्चन है, banking ombudsman scheme किन बैंकों पर लागू होती है? दोस्तों पहले तो है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, जिनको आप आर आर बीज कहते हैं, रीजनल रूरल बैंक्स, है ना? और दूसरे शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स, इन दोनों पे लागू होती है। अच्छा, banking ombudsman यानी banking Lokpal scheme जो होती है ना, वो banking regulation act उन्नीस सौ उनचास के सेक्शन 35 ए के तहत शामिल है। कौन से? सेक्शन 35 ए, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा आपको? ओके, अब आप ये पूछना चाहेंगे या जानना चाहेंगे कि ये जो स्कीम है वो किस साल से लागू हुई थी? दोस्तों इसका आंसर होगा 1995 यानी उन्नीस सौ पचानवे से। कब से लागू हुई थी? उन्नीस सौ पचानवे से। याद रहेगा? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। सी ओ आर ई कोर का फुल फॉर्म क्या है? आंसर है centralised online real time exchange. क्या है? C for centralised, O for online, R for real time, E for exchange. ठीक है, अब देखो कोर banking होती क्या है ये समझ लीजिए आप पहले। फुल फॉर्म तो आप समझ गए, लेकिन अगर कोई आपसे पूछ लिया तो हम समझा दे रहे हैं आपको, तो आप आराम से कुछ भी क्वेश्चन में बोला गया ना आप लिख लेंगे। देखिए ऐसा होता है कि जैसे आपको पता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, ठीक, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। मान लीजिए मुंबई मेन ब्रांच जो हेडक्वार्टर है वहां से पूरे देश के जितने भी स्टेट बैंक्स हैं, मुंबई के सर्वर से हम सारे, अ, बैंक्स के कंप्यूटर को कनेक्ट कर लें, सारे एटीएम्स के, अ, कंप्यूटर वगैरह को कनेक्ट कर लें, ठीक है। तो इस तरह की banking जो होगी उसको हमने क्या बोला, क्या नाम दिया? कोर banking। मतलब कि भैया अगर मेन सर्वर में प्रॉब्लम आ रही है तो कहीं ना कहीं उसका जो इफेक्ट होगा वो उन पे भी आएगा, जो बैंक की ब्रांचेस हैं। ठीक है, क्लियर हो गया? ठीक, ओके। नेक्स्ट देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कार्य कौन कौन से हैं? देखिए, चुनिए आप। Option A union budget, option B भारतीय बैंकों पर नियंत्रण, ऑप्शन सी भारत के आने वाली, भारत में आने वाली विदेशी मुद्रा का प्रबंधन, ऑप्शन डी राष्ट्र की मुद्रा का प्रबंधन, या फिर ऑप्शन ई पैसों की आपूर्ति पर नियंत्रण। बताइए। देखो, union bank, union budget, sorry, union budget जो है ना, उसको छोड़ के सारे के सारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के काम हैं। ठीक है, देखिए हम आपको बता रहे हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कार्य कौन कौन से हैं, ध्यान से सुनिएगा। पहला, भारतीय बैंकों पर नियंत्रण। ठीक है, भारत का सेंट्रल बैंक किसे बोला जाता है? रिजर्व बैंक को। ठीक है, इसलिए वो भारत के बैंकों के नियंत्रण की जिम्मेदारी किस पे आती है? रिजर्व बैंक पे। ठीक है, क्लियर हो गया। दूसरा काम, भारत में आने वाली विदेशी मुद्रा का प्रबंधन, यानी कि जो फॉरेन करेंसी इंडिया में आ रही है उसका मैनेजमेंट कौन करता है भाई? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है, क्योंकि सेंट्रल बैंक है। नेक्स्ट, राष्ट्र की मुद्रा का प्रबंधन, जो नेशनल करेंसी है उसका मैनेजमेंट किसके हाथ में होता है भाई? Reserve bank of India. Next, पैसों की आपूर्ति पर नियंत्रण, यानी कि supervision and control over supply of the money. ठीक, नेक्स्ट है क्वेश्चन, किसी भी बैंक को शेड्यूल्ड बैंक की श्रेणी में कब रखा जा सकता है? क्या क्वेश्चन पूछ रहा है? किसी भी बैंक को शेड्यूल्ड बैंक की श्रेणी में कब रखा जा सकता है? इसका आंसर है ऐसे बैंक जो reserve bank of India act की दूसरी अनुसूची में सूचीबद्ध किए गए हों, उन्हें ही हम शेड्यूल्ड बैंक की श्रेणी में रख सकते हैं। किस तरह के बैंक को? जो Reserve Bank of India Act की दूसरी सूची में सूचीबद्ध हैं, उन बैंकों को ही हम शेड्यूल्ड बैंक का दर्जा या शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का दर्जा दे सकते हैं। किन बैंकों को दे सकते हैं? Reserve Bank of India Act की सूची दो में जिन बैंकों का नाम है उन बैंकों को हम शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक बोलेंगे। ठीक है, जिनका नहीं है उनको नहीं कहा जाएगा। ठीक, क्लियर हो गया? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नाबार्ड संस्था किसके अधीन कार्य करती है? आंसर भारत सरकार के अधीन। ठीक है, भारत सरकार ने पूरी ही नाबार्ड की पूरी हिस्सेदारी अपने हाथ में ले ली है, तो अब नाबार्ड पूरी तरीके से किसके अधीन काम करती है? भारत सरकार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरटीजीएस से पैसों के लेन देन की अधिकतम सीमा क्या है? आंसर है कोई निश्चित सीमा नहीं है। आरटीजीएस आपको पता है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। ठीक है, अब इससे पैसों के लेन देन की जो न्यूनतम सीमा है, है ना, वो है दो लाख रुपए। ठीक है, कम से कम दो लाख रुपए हमें आ, उसका लेन देन करना है, और अधिक से अधिक आप कितने भी पैसे का लेन देन करिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। आरटीजीएस यानी रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट, बैंकों के द्वारा कॉरपोरेट एजेंट के रूप में बीमा पॉलिसी और बीमा प्रोडक्ट्स का बंटवारा करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? आंसर है बंकश्योरेंस। क्या कहलाती है? बंकश्योरेंस। देखो हम समझा रहे हैं, पंजाब नेशनल बैंक है मान लीजिए, पंजाब नेशनल बैंक से एलआईसी ने बोला कि ऐसा करिए, हमारी कुछ बीमा पॉलिसीज हैं बहुत अच्छी हैं, ठीक है, वो अपने जो कस्टमर्स हैं उनको आप दे सकते हैं, तो हम आपके साथ टाई अप कर लेते हैं, आप उन्हें दीजिएगा। तो बैंक ने कहा कि ठीक है, एज कॉरपोरेट एजेंट हम आपके कस्टमर को, अरे हम अपने कस्टमर्स को और जो भी हमारे यहाँ आएँगे उनको हम क्या करेंगे, आपकी पॉलिसी देंगे। अपना तो जो है सो देंगे ही, जो भी जिस तरह का लोन वगैरह होता है, जो भी हम सर्विस प्रोवाइड करते हैं वो तो हम करेंगे ही, लेकिन हम आपकी पॉलिसी या प्रोडक्ट्स जो भी होंगे इंश्योरेंस के वो भी उनको देंगे। अगर कोई बैंक ऐसा कह रहा है किसी बीमा कंपनी से या अपनी ही बीमा कंपनी का कोई बैंक अगर इस तरह से काम कर रहा है तो इस तरह की प्रक्रिया क्या कहलाई? बैंकश्योरेंस। क्लियर हो गया? चलिए आगे चलते हैं। बैंकिंग के क्षेत्र में सुधार करने के उद्देश्य से किस कमेटी का गठन किया गया था? आंसर है नरसिम्हन कमेटी का। किस कमेटी का? Narasimhan committee. Next, FINO, F I N O का फुल फॉर्म क्या है? ध्यान से सुनिएगा। F for financial, I for inclusion, N for network, फिर एंड लगा दो, ओ फॉर ऑपरेशंस। ठीक है, financial inclusion network and operations. क्या होगा? Financial inclusion network and operations. Clear? चलिए नेक्स्ट, जब मुद्रास्फीति की दर बढ़ जाती है तो आंसर है वस्तु की मांग उसकी आपूर्ति की अपेक्षा बढ़ जाती है। देखो, मान लो कि एक स्मार्टफोन है किसी कंपनी का, ठीक, अब हमारे पास मार्केट में कितना बचा है? आठ स्मार्टफोन बचे हैं। कितने? आठ स्मार्टफोन बचे हैं। और स्मार्ट, वो जो स्मार्टफोन है उसका दाम था छह हजार रुपए, चलो सपोज करो, ठीक है। अब छह हजार रुपए स्मार्टफोन का दाम है और आठ ही स्मार्टफोन हैं, और स्मार्टफोन खरीदने वाले हमारे पास आ गए हजार लोग, एक हजार लोग आ गए, आठ ही स्मार्टफोन है हमारे पास, बताओ, और उसी कंपनी का सबको लेना है छह हजार रुपए वाला ही। अब बताइए क्या करें? हमें क्या करना पड़ेगा? दाम बढ़ाना पड़ेगा उस स्थिति में, ताकि जो वो कीमत दे पाए वही उस चीज को खरीद पाए। ठीक है, तो जैसे ही हमने वो जो छह हजार का फोन था उसका दाम हमने किया तीस हजार मान लो, ठीक है, तो हो सकता है कि बहुत सारे लोग ना खरीदें, आठ लोग ही हों, कोई मिल जाए, ठीक है, ये ठीक यही कहना चाह रहे थे इस स्टेटमेंट में। नेक्स्ट, बैंक के बचत खाते में बैंकों द्वारा ब्याज दर की गणना किस आधार पर की जाती है? आंसर है डेली बेसिस पर। देखो भाई, हमारा बैंक अकाउंट होता है सबका सेविंग अकाउंट, ठीक है? तो जब भी पैसा डालते हैं तो बैंक ब्याज देती है। तो बैंक ब्याज किस तरह से कैलकुलेट करती है? डेली बेसिस पे बैंक ब्याज को कैलकुलेट करती है, ठीक है? नेक्स्ट, इनमें से क्या मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट का हिस्सा नहीं है? Option A treasury bill, option B repurchase agreement, option C commercial paper, option D certificate of deposit, या फिर option E shares and bonds. क्या होगा? शेयर्स एंड बॉन्ड्स ये मनी लेंडिंग इंस्ट्रूमेंट का हिस्सा नहीं है, ठीक है? मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट का हिस्सा नहीं है ये शेयर्स एंड बॉन्ड, ठीक। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे है। भारत में इनमें से कौन सा भाग शेड्यूल्ड बैंकिंग स्ट्रक्चर का नहीं है? ठीक है, कौन सा भाग शेड्यूल्ड बैंकिंग स्ट्रक्चर का नहीं है? देखिए, option A state cooperative banks, option B public sector banks, option C private sector banks, option D regional rural banks, या फिर ऑप्शन ई मनी लेंडर्स। कौन सा नहीं है? मनी लेंडर्स। देखो मनी लेंडर्स, बाकी सारे बैंक्स तो आप जानते हैं क्या होते हैं, ठीक है। अब मनी लेंडर्स का मतलब समझ लीजिए। अरे जो गांव वांव में महाजनी का काम नहीं करते थे लोग, आपने पढ़ा होगा प्रेमचंद के जो उपन्यास लिखे हैं, कहानियां वगैरह होती हैं, तो उनमें आप पढ़िएगा, मतलब महाजन से लोग उधार देने लेने के लिए जाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा ब्याज पर लोगों को या किसानों को बहुत कम पैसा देते हैं, ठीक है। उनका इंटरेस्ट रेट बहुत हाई रहता है और as compare to interest rate उनका दिया हुआ पैसा जो कि वो किसानों को या किसी को देते हैं गांव वालों को, वो बहुत कम रहता है, ठीक है, बहुत कम रहता है। क्लियर? ओके, तो वो होते हैं मनी लेंडर्स, जिसको महाजन भी बोलते हैं, है ना। नेक्स्ट, प्लास्टिक मनी के नाम से किन्हें जाना जाता है? आंसर है क्रेडिट और डेबिट कार्ड को, ठीक है।
प्लास्टिक मनी क्यों कहते हैं आप बताइए। अच्छा, वेरी गुड, बिल्कुल ठीक कहा। जब आपने छू के देखा होगा क्रेडिट कार्ड को या डेबिट कार्ड को, तो दोनों प्ला-, हार्ड प्लास्टिक के होते हैं, ठीक है। तो, उम, ऐसे कार्ड्स को मतलब नंबर यूज़ करके हम उसमें से मनी ट्रांसफ़र करते हैं जहाँ पे भी ट्रांसफ़र करना होता है, तो इसलिए इन्हें किस नाम से जाना गया? प्लास्टिक मनी के नाम से, ठीक है। तो इसमें आप जब भी आपको ये इसमें संदेह होगा, ठीक है, तो आप क्या करिएगा, अपनी टच सेंस को याद करिएगा। तब आप जब आप अपने टच सेंस को याद करेंगे ना, तो कभी भी आप इस क्वेश्चन का आंसर गलत लिख ही नहीं सकते हैं। लिख के लिख लीजिए स्टैम्प पेपर पे चाहे, ठीक है। डिमांड ड्राफ्ट हमेशा ही देखो यार पेपर पे लिखी होती है, लेकिन कभी भी आप देखिएगा क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड जो होते हैं वो हार्ड प्लास्टिक के ही होते हैं। तो यहाँ पे आपकी किस सेंस को काम आना होगा? टच सेंस को एज प्रेजेंस ऑफ माइंड इस्तेमाल कीजिएगा, ठीक है। क्लियर करेंगे ना? ओके, तो चलिए इसी बात के साथ, इसी पॉइंट के साथ और इसी सवाल के जवाब के साथ ये सेगमेंट यहीं पर हो गया खत्म। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहेंगे, वो ये है कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक ज़रूर से ज़रूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भी भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।